अगर आप एक राइस मिलर हो तो आपको ये जानके बहुत सर्प्राइज होगा कि पिछले एक साल में 70,000 क्रोर, 70,000 क्रोड का चावल एक्सपोर्ट हुआ है भारत से लेकिन किसी भी इंपोर्टर से आप अगर पूछोगे तो उनको पता ही नहीं है कि कौन सा राइस मिल से एक्चुली उनका चावल आया है उसका मतलब ये है दोस्तों वो आपको जानते ही नहीं होंगे आप एक राइस मिलर हो, आपने राइस मिल किया, सप्लाई किया, पहुंचाया, पोर्ट में पहुंचाया, CFS में पहुंचाया लेकिन आपको तो कोई जानता ही नहीं है तो आप हम क्या कर सकते हैं इसके लिए आज के दुनिया में मुझे तो बिल्कुल या बहुत यकीन से में बोल सकता हूँ कि आपके पास Facebook होगा, YouTube होगा, Instagram होगा, WhatsApp होगा लेकिन जो Importers होते हैं, Buyers होते हैं, वो तो आपको कहीं डून धी नहीं सकते हैं क्योंकि आप online नहीं हो कोई platform हो, कोई website हो, कोई app हो आपके लिए तो बना गया ही नहीं है, तो आज मैं आपसे बहुत request के साथ मैं आपको ये बोलना चाता हूँ दोस्तों कि अभी मुझे लगता है कि वो time आ चुका है राइस मिलर्ज, जो चावल के मिलर्ज होते हैं, उनको एक पहचान देना बहुत बहुत जरूरी है कैसे? हम PWIP में वो जो पहला कदम है, वो हम अलरड़ी उटा चुके हैं सौ से ज्यादा राइस मिलर्ज हम लोग के साथ जुड़ चुके हैं हम उनको कैटलोग बना चुके हैं, हम उनके लिए वीडियो बना चुके हैं वो वीडियो को हम अपने यूट्यूब चैनल में उसको अलरड़ी पोस्ट कर चुके हैं ऐसे ही हम आपको मदद करना चाते हैं दोस्तों यह टाइम है, कोई भी हो, सतर हजार करोर का जो राइस एक्सपोर्ट, चावल एक्सपोर्ट है, हो रहा है उसमें इंपोर्टर्स को आपको डैरेक्ट मेसेज करने का एक अपर्चुनिटी होना चाहिए वो आपको डून सके, आपसे बाते कर सके, आपका एक इमेज बना रहें, यह सब बहुत बहुत ज़रूरी है दोस्तों आज के दिल पर तो मेरा सिर्फ इतना धर्कवाज है आपसे कि आप आओ, हमको कॉंटक्ट करो, हमारा जो नंबर है उसमें आप एक कॉल या मेसेज करो और हम जुडें और आपका कैटलोग हम बनाना चाहते हैं आपका एक वीडियो हम बनाना चाहते हैं आपका एक इमेज हम बनाना चाहते हैं दोस्तों मैं बेट करूँगा आपका कॉल का थैंक यू